हमारे अनमान जी खूम नाच रहे हैं राम जी के महुट सबर हम भी बहुत प्रसंद हैं यह हो ना पाता अगर इस देश का प्रधानमंत्री इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ना होते हैं इंडो धरम को लेकर मैंने ऐसा माहौल नहीं देखा है यह दिवाली से बड़ा है यह दिवाली है और वास्तिक दिवाली है आज और देश को इकत्रुत किया है किसी भी जाती का किसी भी धरम का इंसान हो आज देश इकत्र हुआ है क्योंकि मर्यादा कशुतन राम का कहना था वो सिंबलाइज करते थे गुड़नेस को और त्याग की भावना को और आज वो भावना वो गुड़नेस तोगेदरनेस जो है वो हमें यहां दिखाई दे रही है। यह सनातन की सत्ता और रामराज की पुनर स्थापना का दिन है। समारों के साक्षी बन रहे हैं। अब मुझे लगता है कि यह हो ना पाता अगर इस देश का प्रधान मंत्री इस देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ना होते हैं। जो लोग विरोध कर रहे हैं मैं उनसे कहना चाहता हूं कि वो किसी राजनेतिक पाइटी का विरोध करें। कि विरोध ना करें। किसी राजनेतिक दल से लढ़ें राम से ना लढ़ें। क्यूंकि राजनेतिक दल को लड़के हराय जासकता है। राम को नहीं हराय जा सकता है, सनातन को नहीं हराय जा सकता है, भारत को नहीं हराय जा सकता है और राम भारत की आत्मा है। इंदू धरम को लेकर मैंने ऐसा माहौल नहीं देखा यह दिवाली से बड़ा है यह दिवाली है और वास्तिक्त वाली है आज और देश को इकत्रूत किया है किसी भी धरम का इंसान हो आज देश इकत्र हुआ है क्योंकि मर्यादापशुतन राम का कहना था वो सिंबलाइस करत आज देवे भवे मंदिर बन रहा है यह सनातन का एक नय इतिहास बन रहा है राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के साथ राम राज्य की एक नई सुर्वात हो रही है और आज यहां सब हमारे सीर्श संत महापुर्ष एक दू को छोड़ दीजिए वो अपवाद है सब भा 200 क्रोड से अधिक राम भक्त प्रसंद है इससे बड़ा कोई सोभाग्य हो नहीं सकता जिसको आज हम अपने आखों से देख रहे हैं